प्रशाशन पर्श अतिकर्मी फिर हुए मस्ड। मदारगेट फिर पसा अगयवस्ताओं के जाल में। उपांदारों ने जटाया रूज। शेहर का सबसे प्रमुक मदारगेट बजार एक बार फिर अव्यवस्ताओं के जाल में फ़स गया है इस बजार की बदहाली को सुधारने के लिए प्रसाशन कई बार बड़ी कारवाई कर अपनी फीट थपपवाता रहता है लेकिन अतिकर्मी और अव्यवस्तित के अतायत हमेशा प्रसाशन को मूँ चिडाता रहता है कई बार तो नगर निगम और टापिक पुलिस चहित अन्य सरकारी मैकमों ने सहीट अभियान चलाकर बजार को सुन्दर बनवाया लेकिन इधर अधिकारियों के पीड होती है और उदर लोग एक बर फिर पुराना धर्रा खड़ा कर देते हैं शेत्र में प्रसाशन की उदासिंता भी नजर आ रही है उट्समेले में लगाई गई लाइटे आज तक शुरू नहीं की गई तड़कों की हालत में भी सुदार नहीं हुआ है वराइजन हिन न्यूस के रिपोर्टर अशोग बनवाल ने मदार गेट की अव्यवस्ताओं को अपने कैमरे में कैट किया शेत्रिये दुकानदारों ने भी अच्छी खासी नराज़ की जट़एगा कि यहां पर डो वंडर जौन कर वाए गवज़न दे इसलिए दो साल से लेकिन अभी विवस्ता वह भी है तेले एले सब परशान होई रहें कोई ट्राफिक की विवस्ता नहीं है आए दिन अभी भी जाम लग रहें गाडियां बन कर लग लेकिन पिर भी गाडियां आरी जा यहां के लोकल पार्षट के करता होई है यहां कि ऐसी है जिसकी कोई कहने वाली बात ही नहीं है पहली बात तो रोड ऐसे खुदे हुए है जानी में इस कि और या कुई गाड़िया दिन में 2-3 गिर्त है लेडिय पैर मुड़ जाते हैं और यह फुल बना है जुब यह शुदे करिया बदरात्व कर लिए बगाये और चल देते कोई सुनाही नियूं है और यहां नहीं प्रतेसियों ही जेव कटके है इसके कोई यहां और यह लाइट है लगी हुए हाथ चार महीने हो गए चेटी-चेटम वाले रोज खंपा लगया था कि मेले पहले चल्डू कर देंगे पर इसकी कोई वो नहीं हुई मंदेरा कूप रहता है रूट समेले में भी यही आलते विचारे जाहिन देखते हैं किदर को रोट जा रहा है इतर जाहिए या उतर जाहिए कोई सुनवाई में होती है आज तक लाइटे बंद रहती है और आज को पुलीस हाली जरूर रहते हैं पर इस पजार के अंदर इंजड़ों का इनका हित्ता माहुल खराब हो गया पूछो मती